होमेपैथी फिजीशन एसोसियेशन के तद्वादान में होटल जैनेक्स की निकट सबजी मंडी सिकंद्रा बाइपास रोड आगरा विश्व होमेपैथी दिवस बनाये गया जो की होमेपैथी के जनक डॉक्टर सुमेला हैनीमैन के जनम दिन पर बनाये जाता है जिसमें पूरा विश्व जो है वर्ल्ड होमेपैथी डे के इस रूप में मनाता है तो आज इसी दिवस को हमने मनाने के लिए होमेपैथी में ग्रेट साइंटिस्ट हुए है डॉक्टर जेटी केंट उन्होंने कहा कि अगर डॉक्टर हैनीमेन के बर्डे को रियल सेलिबरेशन करना अज हमारे होमेपैथी के जनक पाउंडर उनका जनम दिन है और इस उप्लक्ष में सेमिनास, गोस्टी और विविन कारेकरम का आवेजन किया जा रहा है आज हमारे होमियोपैथी के फाउंडर डॉक्टर क्रिश्चन फ्रीडरिक सैमल हैनमन सर का जन्म दिवस है उसी के उपलक्ष में यहां कारेक्रम हो रहा है होमियोपैथिक फिजीशन असोसियेशन के मेंबर्स के द्वारा कारेक्रम के शिरुवात मुक्य अतिती और संस्ता के पदादिकारों के उपस्तिती में डॉक्टर हैनिमन के चित्र पर मालयां पढ़वाद देव प्रजन कर किया गया इस अबसर पर बोलते हुए संस्ता के सचिफ डॉक्टर अनिल बिहारी ने बताया कि होमियोपैथि का जन्म डॉक्टर हैनिमन ने असादे रोगों के लिए किया इस शिकित्सा के दोरा हम जेनेटिक रोगों का उपचार भी कर सकते हैं आज का कारिक्रम है कर रहा है विशुस्वास्त दिवस के रूप में जा रहा है और खैनी मन सहाब इसे बातने हैं, होमे पेती बहुत ही जल्दी फायदा करती हैं, कुछ केसिस में तो ऐसा देखा गया है कि आप दबा मुँमें डालें और तुनेतर रेलट आता है। संस्ता के अध्यक्ष डॉक्टर प्रमूत सिकरवार ने कारिक्रव में विध्यारतियों को जैनेटिक रोग उपचार के बारे में चर्चा की वर डॉक्टर किष्णा कांत निगम ने भी गोस्टी में दवा पर चर्चा की इस अपसर पर कोश्या देश डॉक्टर अर्जुन सिंग वरिश्चिकित्सक डॉक्टर वाईसी वर्मा डॉक्टर अनिल गौतम वर डॉक्टर अमित सारस्वत डॉक्टर गौरफ डॉक्टर प्रभल डॉक्टर अंकुर प्रकाश डॉक्टर तहसीन डॉक्टर गौतम वर डॉ को चक मुख्य रूप से उपस्तित रहे बिरो रिपोर्ट सी न्यूस आगरा